दोस्तों, मेरा मिशन है जिंदगी को आसान बनाना, कम समय में ज़्यादा स्मार्ट तरीके से काम कैसे करें यह आपको बताना। इसी कड़ी में मैं आज लाई हूँ कुछ ऐसे ट्रिक्स जो आपके काम को बहुत आसान बना देंगे। नमस्कार, Smart Tips With Jyoti में आपका स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं। कभी-कभी प्रिकॉशन लेने के बाद भी प्रेस पर कपड़ा चिपक जाता है, जिससे प्रेस गंदी हो जाती है। ये चिपके हुए कपड़े के दाग इतने जिद्दी होते हैं कि आसानी से नहीं निकलते। यदि हम इसे स्क्रबर से साफ करने की कोशिश करेंगे तो प्रेस और ज़्यादा खराब हो जाती है। प्रेस पर कई सारे स्क्रैचेस पड़ जाते हैं, जिससे प्रेस बराबर काम नहीं करती। यदि हम प्रेस को बिना साफ किए दूसरे कपड़े पर प्रेस करेंगे तो दूसरे कपड़े पर दाग पड़ जाते हैं और प्रेस भी बराबर नहीं होती। प्रेस को क्लीन करने के लिए हमें चाहिए एक्सपायरी डेट वाली टेबलेट्स। उसमें भी यदि पैरासीटामोल हो तो ज़्यादा बेहतर, क्योंकि पैरासीटामोल यहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिव है। प्रेस को हल्का गर्म करके स्विच ऑफ कर दे। अब इस टेबलेट से जहाँ से प्रेस पर कपड़ा चिपका था उस भाग को रगड़े। ध्यान दें कि प्रेस थोड़ी गर्म है तो टेबलेट को इस तरह पकड़े कि आपकी उंगलियां सेफ रहे। दोस्तों, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और यदि आपने पहले से चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो दिल से thank you. जब टेबलेट खत्म होने लगे तो दूसरी टेबलेट ले लीजिए। पहले वाली टेबलेट को एकदम पतली होने तक न रगड़े, क्योंकि इससे उंगलियों पर गर्म प्रेस लग सकती है। दूसरी टेबलेट से रगड़ने पर आप देख रहे हैं कि प्रेस काफी हद तक क्लीन हो रही है। जब आपको लगे कि प्रेस क्लीन हो गई है तब एक सूती कपड़े को गीला करके प्रेस को पोंछ लें, फिर सूखे कपड़े से प्रेस पोंछ लें। देखिए प्रेस कितनी क्लीन हो गई है। अभी भी जो थोड़े बहुत दाग दिख रहे हैं वो इसलिए कि मेरी ये वाली प्रेस कई सालों पुरानी है, इसलिए ही इस पर स्क्रैचेस भी है। है ना स्मार्ट ट्रिक? हमें प्रेस साफ करने के लिए एक पैसा खर्च भी नहीं करना पड़ा और एक्सपायरी डेट वाली दवाइयाँ जो हम फेंक देते हैं उसका हमने यूज भी कर लिया। नेक्स्ट ट्रिक, कई बार जब हम नए शर्ट, टी शर्ट, जैकेट आदि खरीदते हैं तो ये दिक्कत आती है कि उन पर जो बटनें लगी होती है उनके कांच बहुत ही छोटे होते हैं। जब हम बटन लगाने की कोशिश करते हैं तो हमारे नाखून में दर्द हो जाता है, लेकिन बटन नहीं लगता। इसके लिए आप लीजिए एक छोटी सी सेफ्टी पिन, उसे बटन में इस तरह इंसर्ट करें, फिर सेफ्टी पिन को कांच में डालकर खींच लें। सेफ्टी पिन के साथ साथ बटन भी बहुत ही इजीली कांच में से निकल जाएगी और बटन लग जाएगी।
नेक्स्ट ट्रिक, जब भी पूरियों के लिए आटा गूथे तो तेल नमक के साथ साथ नमक के उतनी ही चीनी भी डालें। चीनी डालने से पूरियां करारी बनती है। अजवाइन को हाथ से मसल कर डालें। ऐसा करने से पूरियों में अजवाइन की अच्छी खुशबू आएगी। पूरियां बनाने के बाद गर्मा गर्म पूरियों को हाथ से दबाकर न रखें, क्योंकि ऐसा करने से पूरियां ठंडी होने पर उनकी ऊपरी परत अलग-अलग हो जाती है। पूरियां तलने के पाँच सात मिनट बाद, मतलब जब पूरियां थोड़ी सी ठंडी हो जाए, तब पूरियों को हाथ से दबाकर किसी भी डब्बे में नीचे टिश्यू पेपर या सूती कपड़ा बिछाकर रखें। इससे पूरियां अच्छी रहेगी। नेक्स्ट ट्रिक, कद्दूकस का यूज करते करते उसकी धार कम हो जाती है। कद्दूकस की धार को तेज करने के लिए चीनी मिट्टी का कोई भी पुराना कप लीजिए। कप को उल्टा पकड़कर कद्दूकस के ऊपर रब करें। जैसे हम कोई भी चीज कद्दूकस पर कद्दूकस करते हैं, ठीक उसी तरह कप को कद्दूकस पर रब करें। कद्दूकस की धार तेज हो जाएगी। नेक्स्ट ट्रिक, दही दो तीन दिनों तक ताज़ा बना रहे, खट्टा न हो, इसके लिए जब आप दही जमाएं तो दूध में नारियल का एक टुकड़ा डाल दें। इससे दही दो तीन दिनों तक ताज़ा बना रहेगा। नेक्स्ट ट्रिक, malaiseghee निकालने के लिए मलाई में रई लगाने के बाद जब हम मक्खन निकालते हैं तो वो हाथों पर चिपक जाता है। मक्खन हाथों पर न चिपके, इसके लिए मक्खन निकालने से पहले हाथों के पंजों को गेहूं के आटे से धो लें, फिर इन गीले हाथों से ही मक्खन निकालें। ऐसा करने से मक्खन हाथों पर नहीं चिपकेगा। आप देख रहे हैं कि हाथ बिल्कुल क्लीन है। नेक्स्ट ट्रिक, यदि आपको पराठे पसंद है, चाहे वो सादा पराठा हो या स्टफ पराठा हो, और यदि आप चाहते हैं कि पराठे भी सेहतमंद हो, मतलब वो हमें ज़्यादा नुकसान न करे, तो इसके लिए जब आप पराठों को तवे पर सेके तो पराठे लगभग सीक जाए तब घी या तेल लगाए और घी या तेल लगाने के बाद तुरंत उनको तवे पर से उतार लें। ऐसा करने से पराठा तवे पर घी या तेल के संपर्क में कम टाइम रहेगा, जिससे वो ज़्यादा नुकसान नहीं करेगा। दोस्तों, इन टिप्स में से कौन सी टिप आपको ज़्यादा अच्छी लगी या कौन सी ट्रिक आपको पहले से पता थी, कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें और खुश रहें।